गाइस ये तो हम सब जानते हैं कि हमारी positive और negative thinking हमारे उपर कितना बड़ा effect डालती है तो आज मैं आपको इसी का एक live और real example बताने जा रहा हूँ तो चलिए जानते हैं गाइस दरसल ये बात है अमेरिका की एक बार वहाँ के कैदी को मौत की सजा सुनाई गई तो वहाँ के बैग्यानिकों ने सोचा कि इसे मौत की सजा तो सुना ही दी गई है तो क्यों ना हम इसके उपर कोई experiment कर ले तो फिर बैग्यानिकों ने सरकार से experiment करने की permission ली उसके बाद उसके उपर एक experiment किया गया और वो experiment ये था कि उसको ये बताया गया है कि तुम्हें एक सांप से कटवा कर मौत दी जाएगी उसके बाद उसे एक कुर्सी से बांद दिया गया और उसकी दोनों आखों को पट्टी से बांद कर बंद कर दिया गया उसके बाद उसे सांप से कटवाने की जगाए दो सेफटी पिंच चुबा दिये गए लेकिन फिर भी उसकी मौत हो गई और आपको जानकर हैरानी होगी कि जब उसकी पोश्ट मार्टम रिपोर्ट आई तो उसमें साप के जहर के जैसा ही एक जहर पाया गया लेकिन अब सवाल ये उटता है कि आखर उसे साप से तो कटवाया नहीं गया था फिर भी ये जहर आया कहां से तो गाईस जवाब ये है कि वो जहर उसके मन नहीं उसके दिमाग नहीं बनाया था जी हाँ गाईज एक study के मताबिक हमें 75% तक बीमारियां हमारी negative thinking की ही वज़े से होती है हम जैसा सोचते हैं हमारे दिमाग में वैसे ही chemical reactions होने लगते हैं और हमारा दिमाग उसी तरफ चलने लगता है So always guys think positive, be positive इससे पहले आपको interesting fact पता था चैट section लिखना मत भूलेगा इसी more informative videos के लिए चैनल को subscribe और वीडियो को like जरूर कर लिजे